आपको डिनर में क्या पसंद है, आप खाने में क्या पसंद करते हैं, आपकी फेवरेट डिश क्या है?
Matar paneer and garlic naan.
अच्छा, मटर पनीर और garlic naan, it's like your favourite one.
Yes.
अगर आपके पास बहुत सारे डिशेज हो तो आप चूज करेंगे कि मुझे यही अच्छा लग रहा है, राइट? एग्जैक्टली। तो बच्चों के साथ ये यूनिट्स के साथ भी ऐसा ही है। जब हम बात करते हैं यूनिट्स के लिए तो यूनिट्स में भी पहले आप ये डिसाइड करो कि किसके साथ आपकी फीलिंग्स अच्छी, फीलिंग्स का मतलब ये कौन सा समझ में आ रहा है, कौन सी यूनिट्स आपको लग रही है कि यार ये ईजिली समझ में आ जा रहा है, तो पहले आपकी यूनिट जो प्रायोरिटाइज आपको करनी है वो आपको यही यूनिट पहले प्रायोरिटाइज करनी है। That is like कि मान लेते किसी को पहला unit.
Hey guys, welcome to Vedemy Talks episode 3। Hope कि आपको पिछला वीडियो पसंद आया होगा और इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं, हम क्वेश्चन का सीरीज जारी रखते हैं। So next question Virendra sir से, सर कि how to select the units, कैसे यूनिट्स को सेलेक्ट करें, कैसे उनको प्रायोरिटाइज करें?
सो, uh, सर जैसा कि, uh, मैंने आपसे एक काउंटर में इसी पे पूछना चाहूँगा आपसे कि आपको डिनर में क्या पसंद है, आप खाने में क्या पसंद करते हैं, आपकी फेवरेट डिश क्या है?
Matar paneer and garlic naan.
अच्छा, मटर पनीर और garlic naan, it's like your favourite one.
Yes.
अगर आपके पास बहुत सारे डिशेज हो तो आप चूज करेंगे कि मुझे यही अच्छा लग रहा है, राइट? एग्जैक्टली। तो बच्चों के साथ ये यूनिट्स के साथ भी ऐसा ही है। जब हम बात करते हैं यूनिट्स के लिए तो यूनिट्स में भी पहले आप ये डिसाइड करो कि किसके साथ आपकी फीलिंग्स अच्छी, फीलिंग्स का मतलब ये कौन सा समझ में आ रहा है, कौन सी यूनिट्स आपको लग रही है कि यार ये ईजिली समझ में आ जा रहा है, तो पहले आपकी यूनिट जो प्रायोरिटाइज आपको करनी है वो आपको यही यूनिट पहले प्रायोरिटाइज करनी है। That is like कि मान लेते किसी को पहला यूनिट 1 2 3 जो है वो अच्छा हो सकता है, किसी के लिए जो है थर्ड फोर्थ फिफ्थ या कोई भी अलग-अलग यूनिट्स जो है हो सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने यूनिट्स को जो है सबसे मोस्ट फेवरेट और medium favourite and less favourite की कैटेगरी में रखिए। CSIR को क्वालिफाई करने के लिए आज के टाइम पे लगभग आपको जो है वो 8 से 10 यूनिट की तैयारी करनी पड़ती है और 2 से 3 यूनिट आपको छोड़ना रहता है। तो जनरली जो है यूनिट 9 या यूनिट 12 को लोग कम प्रेफर करते हैं, लेकिन अगर आप रिसेंट ट्रेंड्स में देखें तो यूनिट 9 से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आए, उसका वेटेज काफ़ी बढ़ा है, जो कि बाकी यूनिट से पार्ट बी में अगर आप देखें तो यूनिट 9 बहुत पूछे गए, 7-8 क्वेश्चन पूछे गए, तो इसलिए यूनिट 9 भी अब इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैं ये आपके लिए रिकमेंड करूंगा कि जो जो यूनिट्स आपको समझ में आए, जो आपको लगे कि मुझे ये समझ में आ रहा है, स्कोरिंग तो सभी लगभग बराबर है, याद रहे पार्ट बी के लगभग 3 से 4 क्वेश्चन आते हैं हर यूनिट से, और पार्ट सी में जो है हर यूनिट से लगभग 5 से 7 क्वेश्चन आते हैं। तो ये एक वेरिएशन चलता रहता है, एक आध यूनिट में 1-2 क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं। लेकिन अगर आप ये सोचें कि नहीं मैं जो है यही यूनिट करूंगा और ये यूनिट नहीं करूंगा, इससे हो जाएगा उससे नहीं होगा, ये सब इल्यूजन से दूर रहें। जो समझ में आ रहा है करिए, जो नहीं समझ में आ रहा है मत करिए, लेकिन टारगेट आपका 8 से 10 यूनिट होना चाहिए। जी।
So thank you Virendra sir for explanation. Next question है रवीना मैम से, लाइक कि what is the importance of health during preparation?
Okay, so health तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और जब भी हम हेल्थ इश्यूज़ की बात करते हैं तो दो तरीके के इश्यूज़ हो सकते हैं, एक तो मेजर हेल्थ इशू और दूसरे होते हैं माइनर। जैसे हम मेजर की बात करें तो कोई एक ऐसा इशू है जो आपके साथ परमानेंटली बना हुआ है। जैसे अगर हम वीरेंद्र सर की बात करें तो उनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, तो सॉरी सर, डोंट माइंड। तो अब प्रॉब्लम है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बार-बार उसका एक्सक्यूज़ दें, आपको उसको एक्सेप्ट करना है और आप उसको परमानेंटली जो है रिजॉल्व नहीं कर सकते। उसके लिए हमें क्या ले सकते हैं, बस प्रिकॉशन ले सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन्हें माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है, तो आप उससे भाग नहीं सकते। तो पहली चीज़ ये है कि अगर आपको कोई मेजर हेल्थ इशू है तो आप उसको मेंटेन करके चलिए। एंड सेकंड होते हैं माइनर। माइनर क्या होते हैं, जो हम खुद ही जनरेट कर लेते हैं स्ट्रेस के थ्रू, कि हम प्रॉपर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं और हमें स्ट्रेस हो रहा है और फिर हमारा मन नहीं लग रहा है, तो वो कोई हेल्थ इशू नहीं है। और अगर आपको इस तरीके का इशू हो रहा है जो माइनर कैटेगरी का है, तो उसको सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप प्रिपरेशन आपकी करना शुरू कर दीजिए, तो आपका स्ट्रेस कम होगा। जैसे ही आपका स्ट्रेस कम होगा तो जो हमारी लर्निंग मेमोरी कॉग्निशन पावर होती है, बेसिकली ब्रेन से जो रिलेटेड होती है, तो वो आपकी अच्छी हो जाएगी। और स्लीपिंग टाइम का आप बहुत अच्छे से ख्याल रखिए, आप एक क्वालिटी स्लीपिंग टाइम जो है हर डे अपने आप के लिए दीजिए। जैसे सेवन टू एट आवर्स जो है वो क्वालिटी टाइम माना गया है स्लीपिंग के लिए, तो आपको सोना बहुत ज़रूरी है। आप अगर अच्छे से सोएंगे तो आपका जो माइंड है, जो आपकी थॉट प्रोसेसिंग है, जो आपकी कॉग्निशन पावर है, वो बहुत स्ट्रांग रहेगी। तो आप इस तरीके से अपने हेल्थ को मैनेज कर सकते हैं और आप जितना हो सके तो मेंटली थोड़ा सा स्ट्रेस कम लेके खुश रहिए। तो ये इस तरीके से आप अपनी हेल्थ को मैनेज कर सकते हैं। Thank you.
So next question मैं मनीषा मैम से पूछना चाहूँगा कि रिवीजन टाइम टेबल कैसे बनाएं।
लास्ट पार्ट में वीरेंद्र सर ने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि रिवीजन और रिकॉलिंग कैसे करें। तो अब बात है टाइम टेबल की। तो रिवीजन के लिए एक स्पेशली अलग से टाइम टेबल बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप डेली सोने से पहले के एक या दो घंटे जो है वो रिवीजन को डेडिकेट कर सकते हो। कैसे करना है, जैसे हम सारे जो हैं हमारी लाइफस्टाइल अलग-अलग होती है, कोई जॉब कर रहा है, कोई कॉलेज जा रहा है, या फिर कोई अगर गैप लेके प्रिपरेशन कर रहा है, सिर्फ प्रिपरेशन कर रहा है, तो क्या है, अगर आपने कोई कोर्स ज्वाइन किया है या किसी भी, तो आपका पूरा टाइम जो है वो स्टडी में निकल जाएगा सुबह से लेके शाम तक का। अगर आप कोर्स के थ्रू भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लगभग नौ से दस बजे रात तक तो लाइव क्लासेस ही अटेंड करोगे। तो पहली चीज़ तो एक रेगुलरिटी लाइए कि आप रोज़ रेगुलर लेक्चर्स देख रहे हैं, लाइव देख पा रहे हैं तो लाइव देखिए, नहीं देख पा रहे हैं तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स देखने ही देखने हैं। उसके बाद रात के जो एक से दो घंटे पहले जो है वो टाइम लीजिए आप, या फिर खाना खाने के टाइम से एक रिवीजन का एक सेशन बना सकते हैं। दूसरा जो मैं अभी कह रही हूँ सोने से पहले वाला टाइम है, उसमें एक आप एक या दो घंटे निकाल लीजिए जिसमें पूरे दिन में जितना पढ़ाया गया उसको आप एक शॉर्ट नोट बनाने की कोशिश कीजिए, या फिर क्विक रिकॉलिंग नोट्स होते हैं, खुद से ही सोचो कि आज ये टॉपिक पढ़ा, इसमें ये ये पढ़ा, उससे आपके नोट्स भी बन जाएंगे, रिवाइज भी हो जाएंगे। ध्यान रखना है कि आपको बुक नहीं देखना है, सिर्फ रिवाइज करना है कि आपने क्या-क्या पढ़ा। अगर आपको नहीं याद आ पा रहा है कि आपने क्या पढ़ा तो फिर आप बुक या फिर वीडियो जिससे भी आपने पढ़ाई की है वापस एक बार देख सकते हो।
उसके अलावा जब हम सोने जाते हैं तो बहुत देर तक होता है कि हम इंस्टाग्राम स्क्रॉल, स्क्रॉल कर रहे होते हैं या फिर कुछ भी देख रहे होते हैं, तो वो टाइम आप यूज़ कर सकते हो रिकॉलिंग के लिए कि पिछले आप कोई टॉपिक अपने दिमाग में ले लो कि ये टॉपिक है, जैसे मैंने एक रेप्लिकेशन ले लिया तो आप याद करो कि उसमें पहले कौन-कौन से एंजाइम इन्वॉल्व हैं, उनके कौन-कौन से सब यूनिट इन्वॉल्व हैं, किस डायरेक्शन में हो रहा है, कैसे हो रहा है, कौ-, अ, अ, क्या कहाँ क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व हैं, वो सारी चीज़ें वो आप बस सोते सोते रिकॉल कर सकते हो। आपको किसी भी बुक, किसी भी सोर्स, किसी भी रिसोर्स की ज़रूरत नहीं है। तो आपके रिवीजन जो है इस तरह से मैनेज हो जाएंगे।
Thank you Manisha ma'am. So next question मैं वीरेंद्र सर से पूछना चाहूँगा कि how do I stay motivated. Like कई होता है कि आज एक हमने एक वीडियो देखा, दो दिन मोटिवेशन रहेगा, तीसरे दिन गायब, और लेकिन हमारी प्रिपरेशन छः महीने चलेगी, तो छः महीने तक हम अपने मोटिवेशन को कैसे मोटिवेट रखें?
मोटिवेशन मैं तो कहता हूँ कि अ, अगर आप बेसन की चीज़ें खाएंगे तो मोटे हो जाएंगे, तो मोटी बेसन से जितना दूर रह सके उतना दूर रहें, क्योंकि मोटिवेशन एक टेम्परेरी प्रोसेस है। मतलब it is something like that कि आप टेम्परेरी बेसिस पे जैसे ना अरिजीत सिंह के गाने सुन लिए तो थोड़ी देर तक इमोशंस जो है बाहर आ जाते हैं, क्योंकि तुम ही हो चल रहा होता है, ठीक है। ऐसे बेदर्द या जो भी आप अरिजीत के दो तर, एक दिन का इमोशंस रहता है, उसके बाद आप अगले दिन बैक टू नॉर्मल आ जाते हैं। लाइक मोटिवेशन, जितने भी आप मोटिवेशंस देखते हैं वो हमेशा आपको एक टेम्परेरी बेसिस पे एक्साइट करेगा, एक दिन या दो दिन के बाद आप बैक टू स्टेट नॉर्मल आ जाते हैं। एक होता है कि दैट मैं जो रिकमेंड करता हूँ वो है इंस्पिरेशन, और इंस्पिरेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इंस्पिरेशन अंदर से आती है और सेल्फ इंस्पायर्ड होना सबसे ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं कई बार एग्जांपल्स देता हूँ लोहे और लकड़ी का कि आप लो, लोहे पे अगर पेट्रोल छिड़क के जलाओगे तो तब तक जलेगा जब तक पेट्रोल है, और लकड़ी को अगर जला दिया तो एक बार जलना शुरू तो तब तक जलेगा जब तक उसके अंदर से वो प्रॉपर्टी है। तो अंदर से इंस्पायर्ड होना जरूरी है, और वो तभी आता है जब आपके पास कुछ ना कुछ एक पर्पज़ हो। अगर उद्देश्य है ज़िंदगी में कुछ करने का ना, तो वो इंस्पिरेशन अपने आप आ आ जाएगी। अगर आपको ज़िंदगी में अपनी लाइफ को बदलना हो, अपने फाइनेंशियल स्टेट को बदलना हो, आपको खुद को प्रूव करना हो, या कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको लगी हो ज़िंदगी में, अगर आपके ज़िंदगी का कोई उद्देश्य है तो आपके अंदर किसी मोटिवेशन की ज़रूरत है ही नहीं, वो आप अंदर से आएगा क्योंकि आपको उस उद्देश्य को पूरा करना है। तो सबसे पहला, अगर आपको कंसिस्टेंट मोटिवेटेड रहना है किसी एक्सटर्नल फैक्टर के अलावा, तो पहले आप एक पर्पस सेट करिए, और पर्पस जब तक सेट नहीं करेंगे तब तक आप खुद को मोटिवेटेड फील ही नहीं करा पाएंगे कंसिस्टेंट वे में। तो पर्पज आपका जो भी हो, जैसे मेरा पर्पस था मुझे खुद को प्रूव करना था, मुझे कई लोगों ने बहुत अलग-अलग तरीके से ट्रीट किया, ऐसे चीज़ें बोली, तो मुझे ये था कि यार मैं इतना पढ़ने में या बुरा नहीं हूँ, या मैं अपनी करियर बदल सकता हूँ, मैं उस अगर गरीब बैकग्राउंड से आया तो मैं वहाँ पे नहीं रह सकता, मुझे चेंज करना है। मुझे ताने सुनने को मिलते थे, तो मेरे माइंड में मेरा एक पर्पज यही सेट था, I have to change my life, that's it. और उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़ेगा मैं करूंगा। तो आपके लाइफ में हो सकता है कि फैमिली प्रेशर हो, हो सकता है कि कोई आपको किसी लेके ताने मार रहा हो, हो सकता है शादी का प्रेशर हो, हो सकता है कोई अलग चीज़ें हो। तो आपकी ज़िंदगी में क्या उद्देश्य है, आप क्यों कुछ करना चाहते हैं? जिस दिन आपने वो पर्पज फाइंड आउट कर लिया, अंदर से आग खुद ही लगेगी और आपको किसी एक्सटर्नल फर कह सकते हैं फायर की ज़रूरत ही नहीं है। फिर वही हो जाएगा कि फ्लावर समझा था, फ्लावर नहीं हूँ फायर हूँ मैं, तो वही वाली कंडीशंस हो जाएगी। You have to feel like that. बाकी तो इंटरनली मोटिवेटेड रहिए।
Thank you sir. So next question Raveena ma'am और मनीषा दोनों से कि फैमिली प्रेशर को कैसे डील किया जाए।
ओके, सो देखिए, फैमिली प्रेशर के मामले में मैं थोड़ी सी लकी थी हमेशा कि मुझे ज़्यादा कभी प्रेशर फील नहीं हुआ, क्योंकि बीइंग अ फीमेल अगर आप देखेंगे तो शायद लड़कियों पे काफ़ी सारे प्रेशर्स होते हैं, स्पेशली मैरिज का, कि एक एज के बाद हमें शादी कर देनी है या फिर माता-पिता अपनी जिम्मेदारियों को कंप्लीट कर लेना चाहते हैं। तो अगर आप फैमिली प्रेशर की बात करें तो मेरे ओपिनियन में ये है कि फैमिली प्रेशर कई बार हम खुद भी क्रिएट करवाते हैं। कैसे करवाते हैं कि जैसे हम अपने पेरेंट्स से कुछ क्लियर कट बात नहीं करते। जैसे हम किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हम उनको क्लियर नहीं बताते कि भाई उसमें हमें एक साल लगेगा कि हम छः महीने में प्रिपरेशन करेंगे या कितने समय में। हमारे पेरेंट्स जब भी हमसे पूछते हैं तो हम कह देते हैं बस दो महीने की बात है, तीन महीने हमें प्रिपरेशन कर लेने दीजिए, चार महीने प्रिपरेशन कर लीजिए। तो ये है कम्युनिकेशन गैप। आपको इस गैप को सबसे पहले क्लियर करना है। आपको अपने पेरेंट्स के साथ प्रॉपर बात करनी है और उसमें आपको बताना है कि भाई ये हमारा एग्जामिनेशन है, मैं इसके लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ या कर रही हूँ और इसमें कितना टाइम लग जाएगा। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जो भी आपका स्टडी प्लान है आप अपने पेरेंट्स को वो पूरा कम्युनिकेट करिए, अच्छे से बताइए। एंड थर्ड जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि माता-पिता जो आपके हैं ज़रूरी नहीं है कि वो वेल एजुकेटेड हो, क्योंकि आप जो लाइफ अभी जी रहे हैं वो उनने बीस से पच्चीस साल पहले जी है, तो उसमें ऑब्वियस सी बात है बहुत सारा गैप है। तो आपको उनको ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उनको एजुकेशन के बारे में बताएं, और आप जब बताएंगे कि हम ये प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसका ये एडवांटेज है, तो ऑब्वियस है वो आपको सपोर्ट करेंगे। लेकिन हम करते क्या है कि हम अपने पेरेंट्स से बात करना पसंद ही नहीं करते, तो उनको हमारी लाइफ में या हमें क्या करना है, हमारे क्या गोल्स हैं, हमारा स्टडी प्लान क्या है, वो उनको समझ में नहीं आ पाता और इसीलिए वो हमें प्रेशर करते हैं कि भाई बच्चा क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है। लेकिन अगर आप उनको एक बार प्रॉपर कम्युनिकेट करेंगे तो ऑनेस्टली गाइज आप खुद देखेंगे कि आपके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं रहेगा। लेकिन ये आपका इनिशिएटिव है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उनको प्रॉपर कम्युनिकेट करें। अगर उनको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है आपके एजुकेशन से रिलेटेड, तो ये आपकी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उन सारी चीज़ों को बताएं कि मम्मी या पापा हम ये ये स्टडी कर रहे हैं, इसमें इतना टाइम ड्यूरेशन रहेगा, और क्लियरिटी ज़रूर रखें चीज़ों को। अननेसेसरली चीज़ों को बिल्कुल भी कॉम्प्लेक्स करने की ज़रूरत नहीं है। और जब आप इस तरीके से अपनी फैमिली को ट्रीट करेंगे तो आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं रहेगा।
और नेक्स्ट हम मनीषा मैम से भी जानेंगे कि क्या कर सकते हैं।
देखो, प्रेशर जो है फैमिली से दो तरीके से आ सकते हैं। एक तो लड़कियों के ऊपर जो होता है वो शादी का प्रेशर आ जाता है, या कि हो सकता है शादी का नहीं आ रहा हो तो एग्ज़ाम क्वालिफाई करने का प्रेशर आ रहा हो, या लड़कों के लिए तो है ही है कि उनको करियर में सेटल करना है, जॉब लेनी है, ले, करना है, कुछ ना कुछ करना है, फैमिली से ये प्रेशर आएगा ही आएगा। तो सिंपल सी बात है, आपको सिर्फ अभी रवीना मैम ने बताया वही करना है। कम्युनिकेशन इज द की. आपको कम्युनिकेशन करना, आपको अपने गोल, अपने इंस्पिरेशन जो है वो अपने पेरेंट्स को बैठा के बताने हैं कि मेरा ऐसा गोल है। शुरू से आप ये करते रहो कि हाँ मेरे को ये करना है, ये करना है, तो उनके माइंडसेट में भी बना रहेगा कि मेरा बच्चा ये करना चाहता है तो उसको एक पर्टिकुलर टाइम लगेगा और वो ये चीज़ करेगा। अब इसको करने के लिए उनको कैसे विश्वास आएगा कि आप ये चीज़ कर ही लोगे? पहले तो बहुत रियलिस्टिक चीज़ों को एक्सप्लेन करो, हवा में बातें मत उड़ाओ कि मैं ये कर लूँगा, तुरंत नासा में साइंटिस्ट बन जाऊँगा, ये कर लूँगा। रियलिस्टिक बातें करो। दूसरी चीज़, उनको अपनी गोल्स में, अपने ड्रीम्स में इन्वॉल्व करना सीखो। जब भी आप किसी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो तो अपने प्रिपरेशन को अपने मम्मी पापा से कनेक्ट करो। अपनी छोटी-छोटी अचीवमेंट को, अगर आपने किसी मॉक टेस्ट में अच्छा परफॉर्म किया तो उनको बताओ। अगर आपने आ, कोई टॉपिक जो आपको नहीं आती थी अचानक से आपने सीख ली या उसमें बेटर किया तो तुरंत जाके मम्मी को किचन में बताओ कि अरे मुझे ये नहीं आता था, आज मैंने ये सीख लिया। या किसी से आपको अच्छी कॉम्प्लीमेंट मिले, कुछ अच्छा अचीव किया हो तो वो तुरंत जाके पेरेंट्स को बताना सीखो। इससे उनको आप पे बिलीव बढ़ेगा, वो सोचेंगे कि हाँ मेरा बच्चा अच्छा कर रहा है, मुझे इसको सपोर्ट करना चाहिए। कई बार जब आप ऐसा करोगे तो आप देखोगे कि आपके पेरेंट्स खुद ही आपको प्रिपेयर करने का टाइम देंगे, आपको फालतू कामों में इन्वॉल्व नहीं करेंगे। अगर आप बैठ के पढ़ रहे होगे तो आपके लिए खाने को लेके आएंगे, दूध लेके आएंगे, चाय लेके आएंगे टाइम टाइम पे, आपके साथ रात में जगने तक को भी वो तैयार हो जाएंगे अगर आपने उनको अपने ड्रीम्स में इन्वॉल्व कर लिया। जैसे मेरे साथ होता था, मैं जब एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करती थी, मेरी मम्मी मेरे साथ एक बजे तक, दो बजे तक रात तक जगी रहती थी। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि भाई इसको करना है और इसी तरह से करना है, इसको अभी जो है शादी नहीं करनी है, इसका गोल यही है। तो वो मेरे साथ जगी रहती थी, जब तक मैं पढ़ रही हूँ तब तक जगी रहेंगी, मुझे दूध ला के देना, चाय ला के देना और बात करना ताकि मेरे को नींद नहीं आ जाए। तो इस तरह से तो पेरेंट्स सपोर्ट करते ही करते हैं। बस आपको काम ये करना है कि उनको अपने गोल्स में इन्वॉल्व करना है और जो भी कम्युनिकेशन है वो आपको रियलिस्टिक वे में उनको एक्सप्लेन करना है।
एक चीज़ मैं और ऐड ऑन करना चाहूँगा। सो जैसा फैमिली प्रेशर की आपने बात करी थी, तो इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि uh, अगर हमारे लाइफ में ऐसा होता है ना कि एक बाबू सोना टाइप का पर्सन होता है और एक ऐसा पर्सन, मतलब मैं अगर सिंपल बोलूँ तो अगर आपके बाबू सोना टाइप के पर्सन ने बोला कि आप बाहर मत जाइए शाम को, जो है खतरा रहता है, तो आपको लगेगा यार कितनी केयर करता है। लेकिन अगर वही आपके पेरेंट्स ने बोल दिया तो आप पे प्रेशर आ जाता है कि आप मुझे बाहर नहीं निकलने दे रहे। सेम थिंग सेम सिचुएशन में, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ होता है दैट यू आर इंटरनली ये एक्सेप्ट करते हैं कि पेरेंट्स हमारी बात समझ ही नहीं सकते। लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बोलूँगा कि आप सिर्फ एक मिनट के लिए उनकी जगह पे आप अपने को रखो और उनको अपनी जगह पे रख के देखो। या अगर आप अभी नहीं फील कर पा रहे हो तो जब आप पेरेंट्स बनोगे और आपके बच्चे होंगे और फिर आपको समझ में आएगा कि शायद वो जो गैप है वो आपको नहीं समझ रहा है। और ये लाजमी है क्योंकि एज गैप है, जनरेशन गैप है, तो कुछ बातें ना वो आपकी समझ पाएंगे ना आप आपकी समझ पाएंगे। और यहाँ पे आपको ये समझना पड़ेगा कि ठीक है, उसको एक्सेप्ट करिए कि वो नहीं समझ रहे हैं, उसको प्रेशर के तौर पे फील कराओगे, जितना आप कहते हैं नेगेटिव सोचते चले जाओगे। कहते हैं ना कि अगर हमें कोई इंसान बुरा लगता है तो उसकी हमें सिर्फ नेगेटिव चीज़ें दिखनी शुरू हो जाती हैं, और अच्छा लगता है तो उसकी बुराइयां भी हमें फिर अच्छी लगनी दिखनी शुरू हो जाती है। तो हम जब चाहेंगे कि हमें अच्छा ही देखना है अपने पेरेंट्स में और जो भी वो कह रहे हैं, जो भी वो कह, कह रहे हैं उसको पॉजिटिव वे में समझने की कोशिश करना है, तो फिर हमें वो जो फीलिंग ऑफ प्रेशर है वो कम फील होगा। हमें लगेगा उसमें उनकी केयर छुपी है, हाँ, वो भी कंसर्न्ड है हमारे करियर को। आपके करियर से लेके आप उनको जो है करोड़पति बनेंगे तो उनको नहीं पूरा करोड़ दे, पैसा दे रहे, सिर्फ उनकी केयर करेंगे। तो बस वो सच में आपके साथ जुड़े होते हैं। और फैमिली ही एक ऐसी चीज़ है जो जेन्युइन आपके कह सकते हैं सपोर्टर्स होते हैं। बाकी के दोस्त, कई ऐसे मित्र होते हैं जो आपको छोड़ जाते हैं, कई ऐसे लोग होते हैं रिलेटिव्स जो छोड़ जाते हैं, फैमिली लास्ट तक खड़ी रहती है। इसलिए हम मुझे मेरा ऐसा मानना है कि फैमिली में जो कुछ भी कही जाती है माता पिता के द्वारा या कुछ अच्छे इंसानों के द्वारा, उनकी बातों को पॉजिटिव लें और उनके पीछे के बिहाइंड जो मोटिव होता है, पॉजिटिव मोटिव, वो समझने की कोशिश करें तो प्रेशर कम फील होगा।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन मनीषा हमसे, लाइक कि शॉर्ट नोट्स कैसे बनाएं, फिर पढ़ने का कोई फन तरीका?
शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए सबसे पहले तो जब भी, भी आप किसी कोर्स, अ, को, में एनरोल हैं और उसके वीडियो देख रहे हैं, लाइव लेक्चर्स देख रहे हैं, उसको देखने के बाद आप क्या करो, जब भी वो की पॉइंट्स बोलते रहते हैं तो उस टॉपिक को फ्लो चार्ट या फ्लो डायग्राम के फॉर्म में बनाना शुरू कर दो। उसको पहले ध्यान से सुनो और उसके बाद जो भी आपको टाइम मिले उसको फ्लो चार्ट, फ्लो डायग्राम के फॉर्म में बनाना शुरू कर दो। माइंड मैप्स के फॉर्म में कन्वर्ट करो। बहुत सारे माइंड मैप्स आपको नेट पे इजीली अवेलेबल मिल जाएंगे, उनको आप, अ, डाउनलोड करके एक पीडीएफ बना सकते हो। अगर वो नहीं पसंद आ रहे हैं, वो डिटेल नहीं लग रहे हैं आपको, आप अपना खुद का माइंड मैप जो है वो डिजिटली क्रिएट कर सकते हो या हाथ से भी क्रिएट कर सकते हो। सबसे बड़ी बात, चीज़ों को शॉर्ट पॉइंट में लिखना सीखो। जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको एक साथ, अ, एक टॉपिक लो, उसके अंदर जो जितने, जैसे ग्लाइकोलिसिस का एग्जांपल लें तो उसमें जितने एंजाइम इन्वॉल्व हैं उसी ऑर्डर में उस एंजाइम को ग्लाइकोलिसिस टॉपिक का नाम लिखो और एंजाइम को लिस्ट कर दो, फिर किस में क्या एटीपी रिलीज हो रही है, कहाँ एडीपी इन्वॉल्व हो रही है, उसको एक टेबल के फॉर्म में लिख दो कि इस वाले स्टेप पे इतना ये रिलीज हो रहा है या इतना इन्वॉल्व हो रहा है। तो इस तरह से आप शॉर्ट नोट जो है वो तैयार कर सकते हो। बात रही फन वे की, तो फन वे में आप बहुत सारे ऐप्स हैं जो फ्लैश कार्ड्स प्रोवाइड करते हैं, क्विज प्रोवाइड कर सकते हो, उनको यूज़ कर सकते हो। अगर आप फ्लैश कार्ड ऐप नहीं मिल रहा है तो आप खुद के फ्लैश कार्ड क्रिएट कर सकते हो। बहुत सारे लोग होते हैं जिनमें खुद का टैलेंट होता है, लाइक उनको गाना पसंद होता है, रैप करना पसंद होता है, वो अपने चीज़ों को रैप बना के जो है वो गाने के फॉर्म में या रैप के फॉर्म में अपना टॉपिक जो है वो कवर कर सकते हैं कि ये ऐसे गाना बना दिया टॉपिक का, पूरे पैराग्राफ का गाना बना के याद कर लिया। कुछ लोग होते हैं जिनको डूडल्स पसंद होते हैं, ड्राइंग करना पसंद होता है, वो अपने जो भी टॉपिक है उसको डायग्राम के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसमें नए आइडियाज़ डूडल के फॉर्म में डाल सकते हैं, तो वो आपके लिए क्रिएटिव हो जाएगा। इसके अलावा कुछ लोग ज़िंदगी में हर चीज़ को मज़े में लेना पसंद करते हैं, फन वे में लेना पसंद करते हैं, वो नेमोनिक्स यूज़ कर सकते हैं, नेमोनिक्स को क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को मजाक बना के दो मिनट में याद कर लेना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको फन वे में हेल्प करेगी। इसके अलावा आप अंताक्षरी खेल सकते हो, अपना एक स्टडी ग्रुप बनाओ, उसमें हर जैसे आप अंताक्षरी खेलते हो, एक टॉपिक दिया, अ, मतलब एक वर्ड दिया, एक का अल्फ़ाबेट दिया किसी को, जैसे किसी के ऊपर के आया तो वो आपको क्रेब्स साइकिल पूरा डिफाइन कर दे, किसी के ऊपर जी आया तो वो आपको पूरा ग्लाइकोलिसिस डिफाइन कर दे। तो इस तरह के गेम्स भी खेल सकते हो आप अपने स्टडी ग्रुप्स में। अपने स्टडी ग्रुप में ही बहुत सारे गेम्स ऐसे ही आप डिज़ाइन करके अपने स्टडी को फन वे में कन्वर्ट कर सकते हो।
Thank you Anisha. So next question Virendra sir से आप लोग इनपुट दे सकते हैं कि लाइक प्रिपरेशन बिगिनिंग से कैसे करें, स्क्रैच से कैसे करें।
ओके, बिगिनिंग, uh, कई सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता है, खासकर जो पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो बिगनिंग से करने का सीधा सा अप्रोच, जैसा कि लास्ट मैंने बताया था, एसपीआर को लेके रखना है। और आप पहले तो सबसे पहला आपका टारगेट होना चाहिए कि एक suitable source that can, can be a book, that can be a course. अगर आप कोर्स परचेज करने में हैं तो Vedemy भी कोर्स लेके आया है, आप उनके कुछ वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पे देख ही रहे, क्वालिटी कंटेंट आप खुद हमारे फ्री लेक्चर्स को भी जाके देख सकते हैं जो हमारे ऐप पे अवेलेबल है, या आप किसी भी प्लेटफॉर्म से जुड़े हो, डजेंट मैटर। लेकिन अगर आप सबसे पहले एक सोर्स डिसाइड करो कि आप ऑनलाइन सोर्स या आपके पास बुक सोर्स या किसी भी ऑफलाइन सोर्स से, आप कहीं से भी बुक से सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, ऑनलाइन से जुड़ सकते हैं या आप ऑफलाइन से जुड़ सकते हैं। आपका सोर्स एक पहले तो प्रॉपर एक अच्छा सोर्स डिसाइड करिए। डिसाइड करने के बाद आप डिसिप्लिन मेंटेन करिए कि अगर आपने सोर्स डिसाइड किया तो ये नहीं कि चार दिन मोटिवेटेड रहे और क्लास ज्वाइन किया, उसके बाद फिर चलो यार जब मन किया तब रिकॉर्डिंग देखा, जब मन किया तो क्लास में गए, जब मन किया तो पढ़ा, नहीं तो नहीं पढ़ा। It should not be like that, क्योंकि छः महीने फिर आपको एक डिसिप्लिन्ड जो है पर्सन की तरह प्रिपरेशन करनी होगी। तो पहला तो कोर्स डिसाइड करो, फिर उसके बाद अपने जो टाइम टेबल है उसको डिसिप्लिन मैनर में लेके आओ। क्या क्या मेरा काम है, छः महीने तक मुझे कैसे मैनेज करना है खुद की प्रिपरेशन को, कितना टाइम मैं प्रिपरेशन में दे सकता हूँ, उसके लिए थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा। इसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में भी बात करी थी, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं कि कैसे टाइम को मैनेज करना है। दूसरी चीज़ कि जब ये सब कर ले उसके बाद जो है आप बेसिक तौर पे एसपीआर जो मैंने बताया था उसको अप्लाई करिए। मतलब आप जब पढ़ना शुरू करें, लेक्चर पढ़िए, उसके बाद प्रैक्टिस करिए, रिकॉल करिए, और कल लेक्चर में आने से पहले फिर जो पढ़ाया गया है वो रिवीजन या रिकॉल करके वापस आइए, तो अब जाके जो है थोड़ी सी बेहतर जो है आपकी स्ट्रैटेजी रहेगी। और याद रहे कि मॉक टेस्ट देना ना भूले, तो मॉक टेस्ट को बीच बीच में जैसे आपका एक यूनिट कंप्लीट हो जाए या थोड़ा सा यूनिट कंप्लीट हो जाए तो फिर आप देख देख ले क्वेश्चन को पूरे तरीके से सॉल्व करके देखें पूरे पेपर को कि आप कितने सक्षम है, कितने पानी में और कितनी आपको मेहनत की अभी और ज़रूरत है। ये अप्रोच चलते रहे, वो मॉक टेस्ट आपकी गलतियों को बताएगा, उसको इम्प्रूव करते चले जाए और आप छोटे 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 स्टेप्स में चलते चलते कब आप जो है मंजिल तक पहुंच जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। ये अप्रोच के थ्रू आप जा सकते हैं।
ओके, सो मैं इसी चीज़ को थोड़ा सा एक्सटेंड करना चाह चाहती हूँ। जब भी हम बेसिक प्रिपरेशन की बात करते हैं तो बेसिक इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट कैसे होते हैं कि जिन्होंने चीज़ें पढ़ ली हैं, कंसेप्ट्स को पढ़ लिया है, लेकिन उनके कंसेप्ट बेसिक तरीके से क्लियर नहीं है। तो जब हमें थियोरेटिकली किसी क्वेश्चन का आंसर देना है तो इट्स ओके कि चलो भाई हमने उसके बारे में पूरी स्टोरी लिख दी, लेकिन जब हम एमसीक्यू की बात करते हैं तो आपके पास एक ही मौका है, आपको टिक करना है, अब या वो रॉन्ग है या राइट है। तो इसके लिए आपके बेसिक्स का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप ऐसे कैंडिडेट्स हैं कि आपके बेसिक्स बहुत अच्छे से क्लियर नहीं है, तो इसमें होगा क्या कि जब भी आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की बात करें, चाहे CSIR हो, GATE हो, DBT हो, icmr हो, तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो आपको करना क्या है कि जब आप किसी भी कंसेप्ट को पढ़ें तो अच्छे से पढ़ें, उसमें जितनी भी चीज़ें हैं क्लियरिटी के साथ पढ़ें, जिससे आपके सारे बेसिक्स जो हैं अच्छे से क्लियर हों। अब इसके लिए जैसे कि सर ने बताया कि आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी ज्वाइन कर सकते हैं, स्टैंडर्ड बुक के थ्रू भी जा सकते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड बुक में अगेन आपको मटेरियल शॉर्टिंग करनी आनी चाहिए, तो आप उसको प्रॉपर शॉर्ट करिए और प्रिपरेशन कर सकते हैं। Thank you.
And hope you guys like this session. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, ये सेशन पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए और बने रहिए हमारे साथ नेक्स्ट सेशन के लिए। Vedemy, educating India.